उत्तर प्रिदेश की सपत सरकार में वरिश मंतिरी रह आजम खान के करीबी पूर्फ सियो सिटी आले हसन के नाम से बड़े-बड़े सूर्मा खौफ खाते थे जल्वा इतना था कि पुलिस महकमा के आला अफसर भी अपने सियो सिटी को आले हसन भाई कहकर संबोदित किया करते थे सद्धा परिवर्तन के बाद जहां आजम खांपर सौसे अधिक मुकदमे दर्ज हुए तो वहीं पूर सियो सिटी आले हसन पर भी मुकदमा कायम हुए तरकार में आजम खान ताकतवर कैबिनेट मंत्री बने, पात सालों में उनका इतना सियासी रसूख था उसी दोर में उनकी एक इशारे पर कानूनी लीक से हटकर काम करने वाले उनकी बेहत करीबी ततकालिन सियो सिटे आले हसन आजम खान की विरोधियों के लिए खौफ का दूसरा नाम था या तो उनकी बात मान लो या फिर भारी भरकम चरस के साथ जेल की सलागों के पीछे पहुँच जाओ ये सिलसला अंगिनत लोगों के साथ जारी रहा प्रिदेश में सत्ता पलट होने और भाशपा की सरकार आने पर आले हसन पर जोहर युनिवरसिटी के आस पास की जमीनों की किसानों से जबरन रजिस्टी करा जाने के मामले में एफ़ायर दर्च की गई थी ये मामला अदालत में लंबित है और अब अदालत ने तीन और मामलों में और सियो सिटी की जमानत की अरजी को खारिज कर दिया है पूर सियो सिटी आले हसन अपने उपर दर्च कई मामलों में जेल भी गए और फिर कई महीने के बाद जेल से रिहाई भी मिली कुछ इसी तरह कई मुकदमों में स्थानी अदालतों के अलावा इलाबाद हाई कोट से भी जमानत मिली और कुछ में इस्टे ओर्डर भी मिला कुछ इसी तरह गुरुवार को तीन मामले में आले हसन की ओर से अपने वकील के मध्यम से जमानत को लेकर प्रात्ना पत्र दिये गए जिन पर अदालत ने सुनवाई करते हुए रत कर दिया पूर्ख सियोसिटी आले हसन खा की ओर से सतर नयाले में MP MLA कोट में अग्रिम जमानत प्रात्ना पत्र रियोजित किये गए थे जिसमें प्रासेक्यूशन की ओर से हमने बहस करते हुए उसका विरोध किया है इसके पीछे प्रकरण ये है कि ग्राम सीगन खेड़ा में भूमी धर किसानों की जमीन जो जोहर इनवस्टी में जबर्दस्ती ले ले ली गई है पर्थम सुचना रिपोर्ट में आरूप लगाया गया है कि आले हसन खां थाना धश कुशल वीर आदी नि मुहमद आजम खां के कहने पर किसानों को उनके बच्चों को जबर्दस्ती थानों में निरुद्ध किया उन्हें जमीन नाम कराने का इन्वस्टी के दवाब बनाया और बेनामा नहीं करने पर उन्हें अफीम और चरस के जूटे मुफ़द्मों में जेल भेजने की धंकिया दी गई इसके बाद भी बेनामे नहीं हुए तो बिना बेनामों के ही उनकी जमीन यूनिवस्टी की चार दिवारी के अंदर ले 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 गई तो इन सबी में धारा 323, 342, 447, 386, 389, 506, 420 और 120 BIPC का मामला है इनके खिलाफ पुलिस द्वारा परियाफ साक्षज उटाया गया है आरोप पत्र नयाले में प्रिशित किया गया है हमने वो सभी तत्त मानिय नयाले के सामने रखे है मानिय नयाले MPML कोट ने दोनों पक्षों की सुनवाई के बाद आज तीन जमानत प्रातना पत्र आले हसंद खाके रद कर दी है